कल्यान पश्चिन के पत्रिपूल से बैल बाजार के बीच एक रिक्षा और एक कार में टककर हो गई जिसके चलते रिक्षा चालक एहमद शेक बुरी तरीके से घायल हो गया इस दुरगट ना में उसके रिक्षा भी शतिगरस्त हो गई है आए ले ते इस बारे में अधिक जानकारी और पसली वगेरा पे भी फेच्चर है रिक्षा में कौन-कौन लोग थे हैं रिक्षा में पैसेंजर ते वह पैसेंजर उसको देखे ना एकदम मार लगा हुआ है जखनी हालत में तो उन लोग भी छोड़के उसको भाग गए महाँ पे और रिक्षा की इतनी कंडिशन खराब है आप वो रिक्षा को देखके ही बता सकते कि उसको कितना मार लगा हुआ है सामने वाले जो गाड़ी थी हो कौन से कंपणी की थी ओमसाई कंपणी की प्राइविट गाड़ी थी वो और अभी हम लोग उनसे मदद की दरखास कर रहे क्या हम लोग के घर में सी वही कमाने वाला है और एक मेरे पपा कमाने वाले मेरे पपा कभी अभी हाली में एक्सिट करें कि थोड़ा हम लोग भी मदद करतें थोड़ा आप भी मदद करो लेकिन वह कुछ कॉपरेट करने तयार नहीं है वह पंपनी साफ हाथ उठा दिये क्या तुमको जो करना यह करो पोलीस आई थी पॉलीस आई थी पॉलीस आपके पंचनामा करके गई है और मेरा भाई स्ब्सक्राइब और चींके रिक्षा बहाई TGK ते राइक हम आहिए सब खुर्थ तोड़ा सायट जो अधाया उसने टन्माराR कि नमारके डैरेक्ट अरुक्षा में पूलता है रिक्षे में कोई यात्री वगेरा थिनी यात्री वगरा ते यातरी उतर के चले गए एक्सिडन पर उनको भी मार लगा है नहीं कोनार्ग अपना शहर अपनी बातें